जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global Conflict. तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि चाइना एक बहुत बड़ा Aircraft Carrier फ्लीट बनाने का सपना देख रहा है। चाइना आने वाले 30 सालों के अंदर 10 के आसपास Aircraft Carrier अपने बेड़े में शामिल करने के इरादे के तहत तो आगे बढ़ रहा है, लेकिन फिलहाल चाइना को एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर इस्तेमाल किए जाने वाले एयरक्राफ्टों को लेके कोई सफलता नहीं मिला। इवन चाइना अपने इन एयरक्राफ्ट कैरियरों के लिए फिफ्थ जनरेशन के carrier borne fighter aircraft F C thirty one जैसे प्रोजेक्टों के ऊपर भी काम कर रहा है, लेकिन एफ सी थर्टी वन एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो Aircraft Carrier के ऊपर इस्तेमाल नहीं हो सकता। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्यों चाइना के J-31 या फिर F C thirty one fighter aircraft aircraft कैरियरों के ऊपर इस्तेमाल नहीं हो सकता है, या अगर चाइना द्वारा इसे इस्तेमाल किया जाता है तो क्यों ये इतना कारगर नहीं होगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, नया जनरेशन के शिप बॉर्न एयरक्राफ्ट कई तरीके के रोल निभा सकता है, चाहे वो air defence, anti-ship या लैंड अटैक रोल में इस्तेमाल किया जाए। और दोस्तों, इस तरीके के शिप बॉर्न एयरक्राफ्ट जितना आधुनिक और जितना ताकतवर होगा उतना ही उसका Aircraft Carrier का ताकत बढ़ेगा। जबकि चाइना द्वारा जहां पे बड़े Aircraft Carrier के फ्लीट का इस्तेमाल करने का इरादा रखा जा रहा है, तो वहीं पे चाइना के बेड़े को अगर देखा जाए तो चाइना के पास कैरियर बॉर्न फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में एकमात्र J-15 aircraft है, और वो भी रशियन ओरिजिन सुखोई 33 के एक चाइनीज कॉपी। जबकि दूसरी तरफ अमेरिका जैसे देशों के पास जहां पे ऑलरेडी बड़े आकार के कई सारे परमाणु शक्ति संपूर्ण Aircraft Carrier है, तो वहीं पे इन एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर F-35 जैसे आधुनिक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि दुनिया के कई सारे देश भी अपने बेड़े में F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को शामिल कर रहा है। और दोस्तों, इन देशों का संख्या चाइना के आसपास भी आए दिन बढ़ता जा रहा है। ऐसे में ऑलरेडी चाइना की तरफ से F-35 fighter एयरक्राफ्टों को एक बहुत बड़ा थ्रेट के रूप में तो देखा जा रहा है, तो वहीं पे इस थ्रेट को काउंटर करने के लिए चाइना अपने शिप बॉर्न फाइटर एयरक्राफ्ट के एक फिफ्थ जनरेशन वर्जन भी डेवलप करने का प्रयास कर चुका है, जिसे चाइना में F C thirty one fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्ट कहा जाता है। दोस्तों, वैसे अगर देखें तो इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के बहुत सारे हिस्सा 2014 में ही कंप्लीट हो चुका है और चाइना द्वारा कई बार इन एयरक्राफ्टों को फ्लाई भी किया जा चुका है, पर इतने साल बीतने के बावजूद इन एयरक्राफ्टों को चाइनीज नेवी के बेड़े में शामिल नहीं किया गया। इवन दोस्तों, एक्सपर्टों का तो यह भी मानना है कि चाइना इन एयरक्राफ्टों को इतना आधुनिक नहीं बना पाया कि ये चाइना के फोर्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को रिप्लेस कर पाए, और संभावित इसी वजह से चाइना एफ सी थर्टी वन को अभी तक कैरियर बॉर्न फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में इस्तेमाल नहीं कर रहा है। दोस्तों, कई सारे डिफेंस एक्सपर्टों का तो यह भी मानना है कि चाइना के एफ सी थर्टी वन को एक नया जनरेशन के कैरियर बॉर्न फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में इस्तेमाल किया ही नहीं जा सकता, और इसके पीछे मेन कारण के रूप में बताया जाता है एयरक्राफ्टों के कॉम्बैट रेडियस कम होना और पेलोड क्षमता का कम होना। दोस्तों, किसी भी कैरियर बॉर्न फाइटर एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेंज और payload capacity ground based fighter aircraft के तुलना में ज्यादा महत्व रखता है, क्योंकि कैरियर बॉर्न फाइटर एयरक्राफ्टों को लंबे दूरी तक मिशनों को अंजाम देना होता है और साथ में एक ही शॉर्टीज के अंदर मिशन को पूरा करने का जिम्मेदारी भी फाइटर एयरक्राफ्टों के पास होता है। समुद्र के अंदर इस तरीके का ऑपरेशन होता है बोल के इसका रेंज और पेलोड क्षमता काफी हद तक ऑपरेशन के सक्सेस को प्रभावित कर सकता है। जबकि चाइना द्वारा जो J-31 या F C thirty one fighter एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट किया गया है, रिपोर्ट के मुताबिक इसका ऑपरेशनल रेडियस सिर्फ़ 1250 किलोमीटर है और मीडियम रोल फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में अगर एफ़ सी थर्टी को लिया जाता है तो ये इस रेडियस के साथ तय समय पे टारगेट को सटीक रूप में एंगेज नहीं कर पाएगा। दोस्तों, दूसरी तरफ़ एफ़ सी थर्टी एयरक्राफ्ट के पेलोड क्षमता भी ज़रूरत के मुताबिक काफ़ी कम है। एफ़ सी थर्टी एयरक्राफ्ट के जो इंटरनल वेपन बे है, ये काफ़ी छोटा और काफ़ी कम वज़न के हथियार को कैरी करने का क्षमता रखता है। दोस्तों एफ़ सी थर्टी के इंटरनल वेपन बे का कैपेसिटी सिर्फ़ दो टन है, जबकि एयरक्राफ्ट में छह एडिशनल एक्सटर्नल हार्ड पॉइंट है जिनमें मिसाइलों को लगाया जा सकता है, पर इससे एयरक्राफ्ट के स्टेल्थ कैपेबिलिटी बुरी तरीके से असरदार होता है, जो इसे फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट से घटा के फोर्थ जनरेशन के दर्जे में ले आ सकता है। जबकि अगर इंटरनल वेपन बे का कैपेसिटी को भी देखा जाए तो दो टन कैपेसिटी में सिर्फ़ ये डेढ़ टन के ही एयर टू ग्राउंड मिसाइलों को कैरी कर सकता है। वहीं पे अगर चाइनीज़ बेड़े में इस्तेमाल होने वाले आधुनिकतम मिसाइलों को देखा जाए तो वो है वाई जे ट्वेल्व जिसे लेकर चाइना का दावा है कि ये साढ़े तीन सौ किलोमीटर रेंज तक अपने निशाने के ऊपर हमला कर सकता है और इसका रफ्तार करीबन मार्क टू से मार्क फोर के बीच में है। जबकि इंटरनल वेपन बे के कैपेसिटी को अगर देखा जाए तो एफ़ सी थर्टी वन में ऐसे मिसाइलों को इंटरनली लगाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसका वज़न कैपेसिटी के तुलना में अधिक है। जबकि दूसरी तरफ़ अगर इन मिसाइलों को चाइना के एफ़ सी थर्टी वन के एक्सटर्नल वेपन बे में लगाते हुए एयरक्राफ्ट के स्टेल्थ फीचर के साथ कॉम्प्रोमाइज भी किया जाता है तो एफ़ सी थर्टी वन के इतना रेंज नहीं है कि यह दुश्मन के टेरिटरी के अंदर घुस के ऑपरेशन को अंजाम दे सके। 1250 किलोमीटर के रेडियस होने के साथ साथ मिसाइलों का रेंज सिर्फ़ 350 किलोमीटर होने के वजह से ये अधिकतम Aircraft Carrier से 1600 किलोमीटर दूरी के ही टारगेटों को निशाना बना सकता है। और दोस्तों, अगर कोई Aircraft Carrier किसी टारगेट के इतने नज़दीक होता है तो Aircraft Carrier के ऊपर भी हमला होने का डर है। जबकि दूसरी तरफ़ अगर चाइना के दुश्मन देशों को देखे तो उनके कोस्टल एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए इतना रेंज का मिसाइल है कि 1600 किलोमीटर के अगर लैंड बाउंड्री के नज़दीक कोई भी चाइना के Aircraft Carrier जैसे बड़े जहाज़ आता है तो उसे आसानी से ये देश मार गिरा सकेगा। जबकि इन एयरक्राफ्टों का खामियाँ खाली इतना नहीं, बल्कि दूसरे तरफ़ जहाँ पे चाइना द्वारा इन एयरक्राफ्टों को लेकर दावा किया जाता है कि ये एक फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट है तो वहीं पे इन दावों में भी सच्चाई काफ़ी कम है। दोस्तों, चाइना के एफ़ सी थर्टी वन तो क्या जे ट्वेंटी भी फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों के दर्जे में नहीं आता है। जे ट्वेंटी के बारे में तो मैं आप लोगों को कई सारे वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि एफ़ सी थर्टी वन में भी जो इंजन का इस्तेमाल किया गया है, वो किसी तरीके से फिफ्थ जनरेशन का इंजन नहीं है। दोस्तों, चाइनीज़ एफ़ सी थर्टी वन में भी जे एफ़ सेवेंटीन मतलब जंग फाइटर सेवेंटीन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले आर डी नाइनटी थ्री इंजनों का इस्तेमाल किया गया है, जो कि रशिया की तरफ़ से मिग ट्वेंटी नाइन में इस्तेमाल होने वाले आर डी थर्टी थ्री इंजनों के एक एक्सपेरिमेंटल वर्जन है, जो रशिया की तरफ़ से भी इस्तेमाल नहीं किया जाता है। दोस्तों, इन इंजनों का काफ़ी सारे खामियाँ हैं, जैसे कि इंजनों के रेडर क्रॉस सेक्शन काफ़ी हद तक ज़्यादा है और इंजन काफ़ी ज़्यादा नॉइस, हीट और स्मोक जनरेट करता है। जबकि इसके अलावा एयरक्राफ्टों के कैरियर के ऊपर इस्तेमाल होने का भी टेक्नोलॉजी को लेके काफ़ी सारे सवाल है, जैसे कि किसी भी Aircraft Carrier के ऊपर इस्तेमाल होने के लिए एयरक्राफ्टों में अरेस्टिंग हुक होना आवश्यक है तो वहीं पे J-31 जैसे एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले अरेस्टिंग हुकों को लेकर भी कई बार सवाल उठ चुका है। इवन चाइना द्वारा जिस तरीके का एयरक्राफ्ट कैरियरों का इस्तेमाल होता है, उसमें एफ सी थर्टी वन का इस्तेमाल लगभग नामुमकिन है, क्योंकि चाइना के पास फिलहाल कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम नहीं है और चाइना अपने एयरक्राफ्ट कैरियरों को स्की जंप रैंप के साथ ही बनाया जा रहा है और ऐसे में ऐसे कम थ्रस्ट वाले इंजनों के साथ स्की जंप रैंप के ऊपर अगर एयरक्राफ्टों को ऑपरेट किया जाता है तो एयरक्राफ्टों के पेलोड क्षमता के ऊपर भी और असर पड़ेगा, साथ में एयरक्राफ्टों के ऑपरेशनल कैपेबिलिटी भी घट जाएगा। दोस्तों, दूसरी तरफ एफ सी थर्टी वन एयरक्राफ्टों के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर रिलेटेड इश्यू के बारे में भी कई सारे खबरों में चर्चा किया जा चुका है, जो एयरक्राफ्टों के अरेस्टिंग हुक और एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर इस्तेमाल होने वाले अरेस्टिंग गियर रिलेटेड इश्यू के रूप में देखा जा रहा है। जबकि वहीं पे जिन खामियों से F C thirty one fighter aircraft को गुजरना पड़ रहा है, उनमें से कुछ खामियों का निवारण जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों में किया गया है। J twenty aircraft F C thirty one के तुलना में ज्यादा रेंज और ज्यादा पेलोड क्षमता वाला एयरक्राफ्ट तो है ही, लेकिन दोस्तों ये एयरक्राफ्ट एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर फिलहाल इसीलिए इस्तेमाल नहीं हो सकता क्योंकि ये आकार में काफी बड़ा है और इतने बड़े आकार के एयरक्राफ्टों को कैरियर के ऊपर इस्तेमाल करने के लिए चाइना को सबसे पहले काफी ज्यादा क्षमता वाला कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम और एयरक्राफ्टों को रिकवर करने के लिए आधुनिक अरेस्टिंग इक्विपमेंटों के डेवलप करना आवश्यक है। जबकि दोस्तों एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर बड़े आकार के एयरक्राफ्टों के जगह में मीडियम वेट के एयरक्राफ्ट ज्यादा कारगर होता है क्योंकि ये Aircraft Carrier के स्टेबिलिटी और उसके फायर पावर को मजबूत करता है। जबकि बड़े आकार के एयरक्राफ्ट होने की वजह से ये Aircraft Carrier के स्टेबिलिटी को भी घटाएगा और साथ में इसके टेक ऑफ और लैंडिंग को लेके भी काफी मुश्किलें आ सकता है। दोस्तों इवन अगर किसी भी कैरियर बॉर्न फाइटर एयरक्राफ्ट को देखा जाए तो उसका सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है उसके थ्रस्ट टू वेट रेशियो, मतलब इंजन द्वारा प्रोड्यूस किए जाने वाले थ्रस्ट एयरक्राफ्ट के कुल वजन से अधिक होना यहाँ पे काफी आवश्यक है। एग्जाम्पल के रूप में अगर अमेरिकी एफ थर्टी फाइव को ही ले ले तो इंटरनल फ्यूल कैपेसिटी के साथ एफ थर्टी फाइव के थ्रस्ट टू वेट रेशियो करीबन 1.07 है, मतलब एक से अधिक। और इसका मतलब ये होता है कि ये एयरक्राफ्ट आसानी से इंजन की ही पावर का इस्तेमाल करते हुए टेक ऑफ कर सकता है। पर दूसरी तरफ अगर अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियरों को देखा जाए तो इसमें काफी शक्तिशाली कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम जैसे इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो फुल लोड कैपेसिटी के साथ भी भारी भरकम एयरक्राफ्टों को टेक ऑफ करवा सकता है। पर चाइना के एफ सी थर्टी वन के सामने एक तरफ जहां पे थ्रस्ट टू वेट रेशियो को लेके मुश्किलें है, तो वहीं पे चाइना के पास ऐसे कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम भी नहीं है जो थ्रस्ट टू वेट रेशियो कम होने के बावजूद इसे टेक ऑफ करा पाए। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।